कि इसी प्रकार हम दूसरा लेते हैं प्यार अपना था अब एक्स पी 85 का जो इस अब पूरा उसको कर लेते हैं 85 का पहले हमने लिया था 42 का अब हम लेते 85 का 85 का लेंगे तो उसी प्रकार से बराबर 100 अपन एनाया असी इसमें एप भी देखते हैं 85 किसके बीच में आएगा 80 से लेकर 89 कि रो में आएगा 85 तो हम देखते हैं एप भी कितना हुआ यह इसके सामने एप भी यह हो गया इसके लिए और एफ यह हो गया तो हम देखते हैं एप भी क्या है 69 प्लास एक्स क्या है अपना 85 माइनस एल क्या है इसकी निम्टम सीमा निम्नितम सीमा लेंगे तो क्या होगा 79.5 अपन आई है 10 मल्टिप्लाई एफ कितना है एफ यह रह आठ यह आठ होगा अब इसके बाद हम देखते हैं इसको केल्गुलेट करते हैं 100 अपन 80 अब इसको वैसे ही कैल्गुलेट करते हैं तो इसका आएगा 69 प्लास 4.4 4.4 इसका कैल्गुलेट करने के बाद यह आया इनको जोड़के इसको माइनस किया minus करने के बाद इसको इससे multiply किया multiply करने के बाद इसको 10 से भाग दिया 10 से भाग देने के बाद आपका आया 4.4 अब इसको अपन देखते हैं इसको अपन ये काटा दो चौका आट दो पंजी 10 5 अपन 4 ये आ गया 69 प्लस 4.4 अब इसको calculate करेंगे अपन तो आएगा 1.25 गोना इनको जोड़ेंगे तो आएगा 73.4 1.25 multiply 73.4 अब PR अपना आएगा इसको इससे multiply करेंगे तो 91.75 91.75 ये आणसर आगया तो ये आगया आपका भी 85 अपन 25 मां जो पद याद करते हैं 25 मां प्रतीसत प्रमन क याद करते हैं अरतात हम कह सकते हैं कि 91. 2017 इतने प्रतीसत स्टुडएंट आपके इसके नीचे की स्रेणी में आते हैं अब इसमें भी अपन ने देखा अब यह तो ओगया आपका प्रतीशत ओंति तक मांग इसमें आपने सूथ भी देखा और इसमें भी अफ विय फ फी और वही चीज़ आ रही है तो काई स्क्वार कब निकाला जाता है, एक काई स्क्वार कई प्रकार का होता है, जैसे T होता है, T का अपन मान देखते हैं, वैसे ही काई स्क्वार में भी सार्णी होती है, उसका मान देखा जाता है, 0.1 इस्तर पर क्या है, 0.01 पर क्या है, 0.05 पर क्या है, उसका मान, जैसे ह देखते हैं वर्ग इसमें भी अपन्स आर्णी बनाते हैं वर्ग जिसको कैटेगरी बोलते हैं अब लोकित आप रती अब लोकित आप रती इसके बाद आता है प्रत्याशित आप रती प्रत्याशित आप रती अब हम देखते हैं बर्ग कैटेगरी आप बनाते हैं उसके अब लोकित आप रती इसका संकेत करते हैं हम F0 से इसको F E से अब इसमें आपन देखते हैं इसके बाद भी आपन एक सार्णी बनाते हैं F0 माइनस F E इसके बाद लेते हैं F0 माइनस F E का हौलिश का है F O माइनस F E का हौलिश का हैं फिर F O माइनस F E F O माइनस F E अपन F E Right? F O माइनस F E का हौलिश क्यार अपन F E अब अपन इसमें सवाल अपना रखते हैं अभी मैं देखती हॐ हूँ आपका कि सवाल क्या था सभाल है अपना 500 चात्रों के एक रेंडम प्रतिदर्श में 280 चात ग्रामीन परिवेश के वे 220 चात सहरी परिवेश के थे क्या चात्रों की जनसंख्या में सहरी ग्रामीन चात्रों के वित्रन को समान रूप से वित्रित माना जा सकता है हम देखते हैं यहाँ पर जो सुन्ने परिकल्पना क्या होगी सुन्ने का परिकल्पना होगी दोनों वित्रणों में अंतर नहीं है सुन्ने परिकल्पना यह होती है कि हम पहले से ही दोनों में दोनों सम्मू है उसमें सार्थक अंतर नहीं है या दोनों वित्रों में अंतर नहीं है, सुन्ने मतल हम सुन्ने मान के चल रहे हैं, इन दोनों में कुछ अंतर नहीं है, तो हम देखते हैं, पांसो चात्रों का एक रेंडम लिया, तो ग्रामीन चात्र, बर्ग अपन बनाते हैं, इस सवाल में दो बर्ग थे, एक ग्रामीन और एक शहरी, एक ग्रामीन और एक शहरी, तो ग्रामीन चात, चलो इसमें चाहत लिख सकते हैं, ग्रामीन चात और एक 스हरी चात, अब ग्रामीन चात कितने त dead, सवाल में दिया हुआ है, 500 चात्रों के एक रेंडम प्रतिदर्स में 289 अब आसी चात, Magic하는데 के, सवाल में दिया हुआ है 500 चैत्र के एक रींडम प्रतिदर्स में दो सौ अस्थी चाहत किसके है अपने ग्रामीन परिवेशके 220 चैतर सहरी चैत्र के 220 चैत्र किसके होगया Leaders अब ये अपना इतना सवाल दिया हुआ है अब इसमें हम समान वित्रन देखते हैं चात्रों के वित्रन को समान रूप में वित्रित माना जा सकता है तो समान वित्रन ये अब रथी है का इसकार समान वित्रन वाली है ये तो हम देखते हैं ये दोनों मिलके कितना हुआ 500 हुआ और इसमें विदे रखा 500 चात्रो के तो यह अपन देखते हैं इसका टोटल कितना हुआ 500 अब प्रत्याशित आप रती क्या बनती है f e क्या बनती है f e यह बनती है कि इनको बरावर भागों में बाटा जाए बरावर भागों में अपन बाटते हैं तो 250 250 इनका total करने पर कितना आता है 500 और 500 चातरों का ही हम निकाल रहे हैं तो 500 को अपने दो भागों में बाटा 250 और 250 इसके बाद F O minus F E करते हैं F O minus F E यह F O है यह F E वाली सार नहीं है तो 280 में से 250 गई है कितने बचे 30 इदा 220 और इदा 250 अपन ऐसे भी करते हैं माइनस प्लस में नहीं होगा 250 में से 220 भी करते हैं तो कितने बचते हैं आपके 30 बचते हैं हम इसको माइनस प्लस में नहीं करते हैं अपन माइनस करते हैं तो 30 ही बचते हैं वैसे अपन देखते हैं तो माइनस के 30 बचते हैं लेकि माइनस प्लस का इसमें रॉल नहीं होता है उसमें प्लस में ही चीजें होती है 30 और 30 ही हो गया अब हम देखते हैं, F O minus F E का whole square करते हैं, whole square करते हैं, तो 30 का whole square क्या होगा? 900, बर्ग करेंगे इसका, F O minus F E बर्ग लिखा हुआ है, 30 into 30 करेंगे, तो हमारा आएगा 900, 30 into 30 करेंगे, यहापर तो भी 900 आएगा, 900 आगया, अब इसको करने के बाद, अगली जो sign नहीं है, अपनी table है, F O minus F E square upon F E, तो हम देखते हैं, F O minus F E कितना है? 900, और 900 upon F E, अपन F E क्या है? 2250, इसको अपन solve करते हैं, 25, 25, 18 upon 5 आए, 18 upon 5, 18 upon 5 करेंगे, तो क्या निकल के आएगा? 3.60, 3.60, इसको अपने F O minus F E तो अपना निकल के आया? 900, जो कि यह दिख रहा है, अब इसको अपने F E से divide कर दिया, F E का भाग दिया, इसमे, F E का अपन भाग देंगे, तो अपना निकल गए आएगा? 3.60, ऐसे ही सेम चीज इसमें है, तो इसमें भी 3.60, तो F O minus F E का हॉल स्क्वार अपन F E, तो यह आगे आपका 3.60, 3.60, अब इसको अपन जोडते हैं, जोड करते हैं, योग करते हैं, तो 0, 0, 6, 6, 12, 7.20, तो अपन देखते हैं, X स्क्वार इसका सूत्र है, काई स्क्वार, इसको X स्क्वार से संकेत करते हैं, X स्क्वार अपन क्या आया? 7.20 आंसर, तो काई स्क्वार अपना निकल के आगया? इनका योग करने के वाज 7.20, अब हम देखते हैं, कि 7.20 जो निकल के आया है, 0.01 और 0.05 पर इसका मान देखते हैं, यहाँ पर अपन देखते हैं, 0.01 पर, 0.01 पर इसका मान है, इसका सार्णी का मान 6.64, तो यह अपना df, df कैसे निकालते हैं अपना, दो सम्मू है, 2-1 बरावर 1, तो df, अपन देखते हैं, df, 1 पर अपन देखते हैं, 1 इस तर पर काई का मान क्या हुआ आपका, एक इस तर पर 6.64, और इसको यह मान अपना जादा है, टेबल का मान यह था, इस से यह मयान जादा है, अर्थ अपन देखते हैं, जो परिकल्पना बना के चनते थे, वो निरर्थक हो गई, परिकल्पना निरस्त कर दी गई, अर्था जो अपन परिकल्पना बना के गए थे, वो सार्थक है, और वो परिकल्पना आपकी एस्विक्रित हो गई, यह अपन देखा, काई स्क्यार कैसे निक जाता है पिरमानिक विचलन को भी अपन देखते हैं कि दो मान होते जो मद्ध्यमान होते हैं जो मद्ध्यमानों के अंतर को देखा जाता है दो बंद्ध्यमानों के अंतर को देखा जाता है इसमें प्रमानिक विचलन में इसमें भी इसी तरह की साहनी बनाई जाती है जैसे सी CIF, CIF, X, X इसको midpoint बोलते हैं, M-I-D-P-O-I-N-T, midpoint, और D, F-D, इसके बाद होता है F-D square, F-D square, अब इसमें भी अपन साइन इसमें भी दस-दस का बरगंतरा लेके बनाते हैं वालो, तो 90 से 99, 80 से 89, 70 से 79, 60 से 69, 50 से 59, 40 से 49, 30 से 39, वाज इतना ही अपन बना के चलते हैं, अब इसमें देखते हैं, C-I, F अपना कितना है, F अपना 99 के बीच में कितनी आप रहती हैं है, 2 आप रहती हैं, इसमें 12, इसमें 22, इसमें 20, और इसमें 14, इसमें 4 और इसमें 1, अप इसमें देखते हैं, midpoint, midpoint अपन कुछ भी बीच का point लेते हैं, बीच का कोई सा भी अपन एक point ले लिया, अपने C-I में से 60 से लेकर 69, यह अपना midpoint है, और midpoint के side में अपन देखते हैं, एक midpoint है, 60 से 69 अपन ने ले लिया, 90 से 99 अपन लेते हैं, तो इसमें midpoint जो बीच का है, midpoint अपन निकालते हैं, जैसे 90 प्लस 99 अपन 2, यह कितना हुआ, 9189, इसमें 2 से डिवाइट किया, इसको 9 4.5, 9 4.5, तो midpoint इसका क्या हुआ, 94.5, इसका भी ऐसे ही हो जाएगा, 84.5, इसका भी 74.5, इसका भी 64.5, 54.5, 44.5, 34.5, यह सब के आपके midpoint निकल के आ गए, बीच का point क्या है, अब D में आपन देखते हैं, D में जो आपन देखते हैं, कोई भी आप रती को आप ले लिजिए, कोई भी बिचलन को आप ले लिजिए, जैसे बीच का ही लेते हैं, तो ज़्यादा अच्छा रहता है, 60 से लेका 69, और इसके सामने अपन 0, 0 रख दीजिए, अब यह बढ़ते क्रम में उपर हैं, तो इसमें प्लस करके करते जाएं, प्लस करके करते जाएंगे, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, इसके उपर 4 हैं, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, अब यह नीचे के आप रहती हैं, तो इसमें अपन लेते हैं, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, इस प्रकार से अपन D निकालते हैं, अब यह आपका D हो गया, प्रमानिक पिचलैन यह हैं, अब निकालेंगे अऊपन FD, FD का मतलब होता है 2 और 4 इनको multiply कर देंगे तो multiply करने के बाद आपन देखते हैं कि ये 3 जो स्रेनिया थी 93 हुई थी इसके बाद 3 है रोज से थोड़ा mistake हो रहा है 1, 2 और 3 FD जब अपन निकालते हैं तो FD का मतलब होपर F और D इसको multiply कर देते हैं 2 multiply 3, 2 multiply 3 करेंगे तो आपका आएगा 6, 12 multiply 2 करेंगे 24, 22 multiply 1 करेंगे 22, 22 multiply 0 करेंगे तो 0 ही आएगा अब इदर 14 को 1 से multiply करेंगे तो minus 14, minus 8, minus 3 ये चीज आपके निकल कर आएगी इनका आपन total करेंगे minus minus का जोड लिया, plus plus का जोड लिया, फिर plus में से minus को खटा दिया तो 27 बचें तो इसमें से आपका 27, अब 27 बचा, अब इसको अपन देखते हैं, FD, FD आपका ये आया, FD square करते हैं, FD square करते हैं, तो हम देखते हैं, इधर आगया, 6 का square करेंगे, 36 और 24 को भी दोबारा, 6 को करेंगे, तो 12 आएगा, sorry, 12, 48, 14, 0, 28, 16, 6, ये calculation अपनी निकल के आई, तो इधर आगया आपका, इसको टोटल करेंगे, 12, 48, इसका calculation करता है, 8 और 2, 10, 10, 14, 14 और 8, 14, 8 हो गए हैं आपके, प्लस करके देख लेते, 14 और 8, 22, 22 और 12, 34, 4, 6, 6, 4, 10, 10, 4, 14, और 8, 15, ये निकल के आया, 154, अब इसको अपन देखते हैं, इसको सूत्र में रखते हैं, इसका सूत्र है, SD, sigma, FD square, sigma FD square अपन N, minus, sigma FD, अपन N, इंटो C, अब इसी प्रकार से इनको सूत्र में रख लेते हैं, FD square अपना आया था, 154, अपन N है अपना, N आएगा अपना इधर, 75, इनका total करेंगे तो N, 75 आएगा, 75 अपन, sigma FD, sigma FD है अपना, 27, 27 अपन N है इसका, 75, अब इसको अपनने, multiply C, I कितना है, C, I, I है इसमें 10, अंतराल इसका 10 का है, अब इसको अपन शॉल्व करते हैं, तो इसी प्रकार से पूरा solve करने के बाद आपका HD आएगा, HD बारपॉन 5 निकल के आएगा, इसको solve करने के बाद HD आएगा बारपॉन 5, तो ये चीज अपनने निकाली, प्रमानिक विचलन, प्रमानिक विचलन का ये शूत्र है, अब इसके बाद अपन देखते हैं, correlation, correlation क्या होता है, अपन देखते हैं, सह संबंध, सह संबंध जो दो ग्रुप होते हैं, उनमें कितना सह संबंध है, यह अपन देख के चलते हैं, तो अपना एक सवाल है, सह सम्मंध का, जिसको की अपन अभी करते हैं, इसमें भी इसी पकार से गुरूप बनाते हैं, सबसे पहले अपन देखते हैं, इसमें भी एक जैसे मैट्स के स्टूडेंट है, यह मैट्स के मार्क्स हैं, यह मैट्स के मार और R1, R2, R1-R2 बराबर D, R1-R2 बराबर D, और फिर इदर d square इसको d square अब इसमें देखते हैं math के student थे अपने और math के marks उने students के marks थे math में 50, 55, 60, 65, 70, 85 और 90 यह math के students के marks है उस students के math में इतने marks है और science में 55, 62, 68, 74, 45, 80 और 87 इस प्रकार के marks है उसके science में अब r1 और r2 निकालते हैं r1 और r2 क्या है correlation यह सूत्र है r1 बोलते हैं उसको और इसमें देखते हैं अपन की math के जो student है r1 इस row के लिए लिखा हुआ है इसमें देखते है math के student वे सबसे ज़्यादा किसके हैं सबसे ज़्यादा कितने marks हैं उस student के 90 marks हैं तो इसके सामने अपन 1 फ़र्श नमबर एक नमबर इस पर डाल दिया उससे कम कितने marks है 85 इस पर 2 डाल दिया 85 से नीचे कितने है 70 इस पर 3 डाल दिया फिर इस पर 65 है इस से कम फिर इस पर 4 डाल दिया इस पर 5 डाल दिया इस पर 6 डाल दिया इस पर 7 डाल दिया इस प्रकार से हमने डाल दिए, इसी प्रकार से साइंस वाले स्टुडेंट का करते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा मार्क्स कितने हैं? 80, इसमें सबसे ज़्यादा, 87, sorry 87 है, 87 इस पर first, इसके बाद 80 वाले के हैं, इसके बाद 80 के बाद number आते हैं, 74, तो 3 नमबर इस पर डाल दिया, 74 के बाद 68, 4 इस पर डाल दिया, इसके बाद 5, इसके बाद 6, और इसके बाद 45 पर 7 नमबर डाल दिया, इस प्रकार से यह marks है, फिर हम देखते हैं, R1-R2 बरावर D, D किस प्रकार से निकालते हैं, R1 यह आया, R2 यह आया, तो अपना minus कितना बचा, 1, 7 मे से 6 गए तो, 1, 6 मे से 5 गए, तो 5 मे से 4 गया, 1, 4 मे से 3 गया, 1, और 3 मे से 7 गया, तो किस तने बचेंगे, minus के बचेंगे, 4, minus 4, यह सब प्लस गयते हैं, यह minus 4, प्लस लगा देते हैं, 7 मे से 3 गये, तो minus 4, और 2 में से 2 गया, 0, 1 में से 1, 0, अब इसमें D square करते हैं, D square करेंगे अपन, 1 का square करेंगे, 1 का करेंगे, इसका भी 1, इसका भी 1, 4 का करेंगे, 16, इसका 0, इसका 0, इसका 0, ही calculation अपन की निकल के आई, अब इसको अपन sigma D square, इसको योग कर लेते हैं, तो इसमें सायगा 16, 17, 18, 19, 20, sigma d square आया 20, 20 आया, अब इसका भी सूत्र है, इसका सूत्र है P बरावर, P बरावर, P बरावर 1, 1-6 sigma d square, 6 sigma d square upon n, कोष्टक में n2-1, n2-1, यह इसका सूत्र है, अब इस सूत्र को में अपन संक्या लगाते हैं, अपनी बरावर, 1-6, multiply sigma d square कितना है, 20, sigma d square है, 20, तो यहां 20 लिख दिया, n, n अपनी संक्या आई थी, n अपन देखते हैं, यहां पर 7 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, n कितना है अपना, 7, अब 7 का square minus 1, 1-6, multiply 2 करेंगे, 6 multiply 20 करेंगे, और इसको नीचे 7, 7 square minus 1, यह calculation करेंगे, तो minus 6, 4 आया total, बरावर minus 6, 4, minus 6, 4, यह निकल के आया आपका सहसे, इसके बाद अपन देखते हैं, इसका ही अपन दूसरा सवाल लेते हैं, जैसे किसी के गनित में, गनित के मार्ट लेते हैं, चित्रकला के मार्ट लेते हैं, r1, r2, r1 minus r2 बरावर d, और d square, यह अपन ने लिया, अब इसमें में मार्ट कितने हैं, 50, 52, 45, 65, 60, 45, 45, 40 और 44, यह आपके मार्क्स है, अब यह मार्क्स हैं, यह तो आपके मैस के मार्क्स हैं, स्टुडेंट के, और चित्रकला में मार्क्स कितने हैं, 45, 60, 65, 60, 40, 48, 50, 52, और 55, यह मार्क्स हैं, चित्रकला के, अपन रवन की रो बनाते हैं, रवन की रो बनाते हैं, तो सबसे पहले रवन की बनाते हैं, इसमें देखते हैं, सबसे ज़्यादा मार्क्स कौन से हैं, सबसे ज़्यादा मार्क्स हैं, 65, 65 और रवन का है, 65 पर इस पर आपने बन लिख दिया, इसते कम हैं 60, इस पर 2 लिख दिया, इसते कम हैं आपके 52, इस पर 3 लिख दिया, इस पर 4 लिख दिया, अब आप देखते हैं, 4, अब इसके बाद आप तर देखते हैं, 4 आपने लिया अब फोर के बाद अपन 5 देखते हैं 50 हो नीचे है 45, 1, 1, 2, 3, ये 3 आते हैं आपके, इसके 45 पर अपन लेते हैं तो 3 कैटेगरी आती है 45 में किस पर आपन 5 डालें, लेकिन अपन को कैल्गूलेट करना पड़ेगा, इसको अपन देखते हैं 45, 45, 45, ये 3 है आपका, तो इसको अ आपन किसमें अग कैल्गूलेशन करते हैं तो ये आपका है एक फ्लस दो प्लस तीन तीन, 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 तू पांच और एक 6, 6 अपन 3 अर्था 2, अर्था 2, 1, 2, 3, इनको जोडने के बाद इसका उसत निकाला, इनको 3 से डिवाइड किया, 3 से डिवाइड करने के बाद आपका तू, तू आया, तो यह 45, 45, 45, इन तीनों के सामने अपन को 2, 2 कर देना है, इन दोनों के सामने अपन 2 लिख देंगे, तो 45, 46, 47 की तो यह हो गई, अब इधर आपन लेंगे, 48, 8 नमबर पर यह आएगा, 8 नमबर और 9 नमबर पर यह आएगा, तो यह आपके R1 की टेबल हो ऐसे ही इसमें अपन लेते हैं, सबसे ज़्यादा है आपके, 41 में फ़र्शन R2 है, तो इसमें अपन लेंगे, 65, 65 है, तो 1 नमबर इस पर डाला, 65 के बाद, यह 60 का 2 नमबर पर अपन लेते हैं, तो 2 आ रहे हैं, 2 आ रहे हैं, तो 1 प्लस 2 यह, 3 अपन 2, तो 1.5, तो 1.5 निक 1.5 तो 1.5 अपन दोनों के सामने रख देंगे, 1.5, 1.5, 1.5 और 1.5 यह आपके आ गए, तो यह फर्स्ट नमबर, इधर आया, 1, अब इसके बाद आपके, 60 है, 61, 2, तो इधर 1.5, 1.5, इसके बाद है, इससे कम है आपका 50, तो 2 और 3 हो गए, इस पर अपन ने 4 रखा, 4, इसके बाद यह, 55 है इससे कम, 4 यह आएगा, 4, 5, 6, 7, यह 8 और यह 9, यह आपके आ गए, अब इसको आरवर माइनस आरट टू बरावर दी है, अब दी निकालेंगे, इसका माइनस करते जाएंगे, अपन, 8 में से 4 गए, 4 बजे, और 3 में से अपन, 1.5 कम करते हैं, तो इदर आ गया, 5, 1.5 यह आया, 1.5, इस में से 2 में से बन गया, 1, 1.5 में से बन गया, तो 0.5, 9 में से 2 माइनस करेंगे, 7, 7 में से 2 करेंगे, 5, 6 में से 2 माइनस करेंगे, 4, 9 में से 5 करेंगे, 4, 8 में से 4, इस में भी 4 होगे. अब D स्कार करेंगे, इदर 16 हो गया, 4 को अपन गुणा करते हैं, 4 चका 16, और इसका भी गुणा करेंगे, तो इस में हो गया, 1.25, अंडरूट करेंगे, 1.5 का, इदर 1 का, 1, और इदर का, 1.5, और 0.5 को करेंगे, तो 25 हो जाएंगे. और इदर भी, 7, 79, 25, 16, 16, 16, अब इनका अपन टोटल करते हैं, तो आएगा 125.50, अब इसको अपन सूत्र में लेते हैं, सूत्र ता अपना, P बरावर, 1, माइनस सिग्मा, 6, D स्क्रार, अपन, 6 सिग्मा, D स्क्रार, अपन, सिग्मा, D, बरावर, 1, माइनस, 6, इन्टू, D स्क्रार आया, अपना 125.50, अपन, D का अपन टोटल करते हैं, D का टोटल करते हैं, तो यहाँ पर आता है भैटतर, इनका टोटल करेंगे, D का टोटल करेंगे, 4, 5, 5, 6, इधर पहले पॉंट वाली संख्या ले लेते हैं, 25, 5, 5, 10, 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, माललो टोटल करने पर आपका आया, 26.10, 26.10, अब इसका कैल्गूलेशन करने के बाद आया, अपना 1.046, तो यह चीज अपने निकल के आई यहाँ पर, यह था अपना सैसम्मंद,